स्थाइब्स मां बांगा तक भी आर रो चेरा दा करने के बांद ची मैं टायाटिंग करने वाले मुषो आफरी नहीं हमा कासानी चुप का ना व्हां सूने जनी का ना कास थी डाइटिंग करना ती वारे वहां गब से खाई है। मड़ों कि का थम ड़ी व्रग बेवार थे शरी वरग बेवार को अचलेह अभी और चाहिए जिंदिगें अपंड रगा थे यह जाने का घाइज तो ला गर भी वी उटका ने ने शरी मां थे जब चीज़ों को आप अपने लाइफ स्टाइल में ले आते हैं रूटीन में ले आते हैं वो चीज़ें करना असान होती हैं रादे दन कि आप अलग से सोचें कि मैं जिम जाओंगी या मैं ये कल से शुरू करूंगी नहीं आप अपनी लाइफ में अपना अपनी जिन्दगी का हिस्सा बना ताकि वो रूटीन में आया और आपको अलग से कुछ ना करना पड़े जब ये चीजे रूटीन में आइंगे ना आपने एक टाइम में रोटी सालन के बजाए आपने वो फूट का टाइम रख लिया कि हम फूट खाएंगे सब फूट खाएंगे तो वो होगा मतलब एक रूटीन बन जाएगी ना बनेगे नहीं खाना बच्चों को बजाए इसके कि आप केक्स और ये वाली चीजे ने आप फूट्स खजूर शहद इस तरह के सुईट सुईट चीजे ने जो पार्ट ऑफ मतलब कर सकती है ना बच्चों को वहीं आदत दिलाना कि आपने ये चीजे खानी है और दूसरा जब वो आप उन्हें ये इसको आप उनकी जिन्दगी का हिस्सा बना देंगे ना तो फिर उन्हें अलग से सोचना नहीं पड़ेगा उनको पता होगा कि हम तो शुरू से यही करते हैं हम तो इस टाइम पर फ्रूट खाते हैं तो फ्रूट ही खाएंगे तो यह होता मुश्किल है आप पहले बच्चों को वेजिटेबल्स दें कि आप एक बाउल में उसे ज्यादा अट्रैक्टिव बना करें कलर फूट बीच में फ्रूट डाल दें जो खीरों के साथ आप केला और यह वाली चीज़ें मिक्स कर दें तो शायद बच्चों के लिए ज्यादा अट्रैक्टिव पर मैं यह नहीं कह रही कि आप बच्चों पर जल्म करें उन्हें कुछ भी ना दें आप बच्चे बहुते हैं उनकी बढ़ाएं उनको उसको अट्रैक्टिव लेकिन यह कि मतलब यही हल है इस चीज़ का बजाए इसके कि हम बाद में जब वो बेसिटी वाली तरह बच्चे स्पेशली अगर उबीज हो जाएं तो बहुत मुटापा है और जो बेसिटी है या जो मुटापा है वो समझ लें कि सगेट फॉर मल्टिपल इशू बहुत सा जोगर का मसला श्ट्रोग जो फालिच का मसला तो क्या कहते हैं हडियां कम्सोर हो जाना फ्रैक्चर्स हो जाना जोडों में दर्ड मैं अकसर मरीजों को कहते हूं कि आपकी मशीन जो पचास किलो के लिए बनी मिया मुस्तकिल उस पे सौ किलो लेके चलेंगे तो वो हाला कि फूट्स और ऐसी चीजें जिनसे में फाइदा हम उने छोड़ के टैबलेट्स ज्यादा लेते हैं केल्शियम टैबलेट्स और बाकी चीजें के से हमें फाइदा हो मल्टी वाइटमिन्स उस वक्त जब आप में डेफिशेंस आप वो सिचुशन आने ही ना देना क्लेक सिर्वक्ण क्लीनिक शुरू किया था ना तो उसका मक्सद ही है था हम मेरे जो ट्रीटमेंट प्लान डो तरह gi में धोती है एक नौन फार्मा को उबॉजीकल जिटमिन्न सिर्फ लाइश्टायग डाइट ओनको वह यहीं की वाली सारी वजेंसीन के बारे में बताना न बैमारी की प्राइमरी प्रिवेंशन क्या होती है उनके बारे में बताना बैमारी के रेट फ्लेक साइड या निए खतरनाक चीज़ें कौन से होती है वह बताना यह सारी मेरी नॉन फार्माकलॉजिकल ट्रीटमेंट मैं आती है के अंडरलाइंग कोई और कॉस ना फिर उन्हें फार्मकलाजिकल ट्रीटमेंट पर हम लेके जाते हैं और इसका मकसद ही है कि आप हेल्थ अवेरनेस तें ये बिसिकली ये डिपार्टमेंट मुर्शिद हास्पिटल में शुरू ही इसलिए किया गया कि जो है लोगों में हेल् इपरेशन का शिकार है क्या करना है पढ़ना है खाने पर तवज्जा निंग देना है इसके लिए अवेरनेस जरूरी है आप माँं के लिए जिनके गर में बच्चे हैं मैं ब्रॉड जाके बच्चों को देखती हूं तो बच्चे इतने फ्रेश स्माइल और हमारे बच्चे इतने स्ट्रेस्ट है अब बजली आने का टाइम है अब बजली जाने का टाइम है पानी है पानी नहीं है हमारे बच्चे ही इन मसाइल का शिकार होगी है हम लगज्ज्री इस तो बच्चारों को क्या दे हैं हमने स्टीज ही नहीं दे पारे तो यह सारा बस अला हार बच्च की मसाइल ने मेरे बच्चे छोटे हैं ना दो तो मैं हमेशा मैंने एक वर्क्शॉप अटेंड की थी मैं हमेशा यह चीज जरूर मेंचन कर दे मैं एक वर्क्शॉप अटेंड की थी उसमें बहुत अच्छी उन्होंने बताया कि आप बच्चों को कभी भी लालच या स्टम रखें लाइक आप अपने घर में एक चार्ट लगाएं जिस पर आपने बच्चे ने कोई भी अच्छा काम किया चाहिए वो सलाम करने से लेके कोई बड़ा अच्छी अचीवमेंट तक है आप स्टार रखें फिर आप हफदे बार वो स्टार काउंट करें और फिर उ आप मतलब वी यूज़ तो कॉल डाइट स्टार अज़ नेकी कि यह आपको नेकी में लिए तो जो है वो से बच्चों में यह वो होता है कि अच्छा एक तो हम जब बड़े भी हो जाएंगे तो हम अपने पूरे उस पर रूटीन पर वो रखते नज़र रखते हैं आज मैं बच्चों को मारते हैं बच्चों को मारना चोटी चोटी गलती हो पर कितना गलत होता है बच्चों पर ना यह सर पड़ता है कि आपने मार दिया ना आपने बता दिया कि मेरी लिमिट यह है तो फिर मार को भी ना वो वो कर जाते हैं वो धीट हो जाते हैं धीट हो जाते हैं कि आप कहां तक बच्चे को लेकि जा मतलब आप वो जो डर होता है ने कि पता नहीं क्या होगा वो ज्यादा important अगर आमने मार दिया आमने तो जाया कर दिया सब कुछ पूरा दिन जाया कर दे जो मैं सोचती हूँ को लिज घ्र का चुकर माँ ढकर रुक्सान र्याजे को फो गप एत्यों का यहा compact नाधर लाजमा आउन Technology sap को लिजमान क्टी बिल्कुल स्यूर्च यही है कि जैसे हमने के REAL कर दोनिए बात कर दो रिए के लिए कि जो science symptoms हैं वो हमने बता दी है, prevention बता दी हमने. जो ein vector है वो mosquito या मचर है, उससे बचने के लिए सफाई का ख्यार लखें. Quickly, mosquito net इस्त्माल करें, repealent इस्त्माल करें, lowgo में awareness पैदा करें, सफाई का ख्यार लखें. और एक और जो मैंने नहीं शायद मेंचिन की कि जो बुखार है ना उसके लिए कोशिश करें कि पैरस्टमोल ही इस्तमाल करें जो पैनडोल के नाम से ट्रेड नेम के साथ अविलेबल है एस्प्रीन डिस्प्रीन जिसको बोलते हैं और रूफिन ये इस्तमाल ना करें क्योंकि ये गरें इनको तो ये वाली जो दवाई ये और ज़्यादा इसको बढ़ाती है तो इसको एवोइड करें अपने आपको हाइडरेट रखें क्यों हाइडरेट का मतलब कि पानी जादा प्यें जितना पानी जादा पियेंगे वाइरस फ्लाश आउट होगा और दूसरा डी हाइ पानी की कमी इस बिमारी को और खराब करते हैं ठीक है और मुश्च हमारे मुश्च हॉस्पिटल में जो है इसका स्पेशल वार्ड है अवेनेस के लिए आपको पॉम्फलेट और लीफलेट्स मिलते हैं आप मतला हफते में एक दो दफा सेशन्स हो रहे हैं ताके हम लोगों को आगाई दे सकें कि आप बेमारी लेके हमारे पस्णा आए अच्छी चीज़ लेके जाएं बाद बहुत बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया आपको बिलाने के बहुत शुक्त आहए हवाले अवेरिंस है 강ण को तेगेते हैं शो मारे मरागिश चुब लग थी फीड़ वे जेतां, अल्लाह में आरे